नमस्ते दोस्तों, मैं हनी लालवानी, Honey Ki Rasoi Se आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सबके लिए बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सी कुकीज़ की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाने में ना तो हम मैदा का इस्तेमाल करेंगे, ना ही चीनी, ना ही मक्खन का। घर में अवेलेबल कुछ ही चीज़ों से ये बनकर तैयार हो जाएंगी। टेस्ट एंड टेक्सचर एकदम मार्केट जैसा। तो चलिए चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। इस रेसिपी के लिए मैंने एक तिहाई कप Desi Ghee लिया है। घी आप देख सकते हैं इस तरीके का होना चाहिए, यानी रूम टेम्परेचर पे घी हमने इस्तेमाल किया है। इसमें डाल रही हूँ एक तिहाई कप देसी गुड़ की खांड, यानी गुड़ का पाउडर बोल सकते हैं या फिर गुड़ की शक्कर आप इसे कह सकते हैं। आसानी से आपको किसी भी किराने की दुकान पर मिल जाएगी। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है या तब तक फेंट लेना है जब तक इसका जो टेक्सचर है इस तरीके का क्रीमी और एकदम लाइट ना हो जाए। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल इस तरीके के टेक्सचर भी आ जाएगी। अब इसमें हम डाल देंगे हमारे ड्राई Ingredients. यहाँ एक छलनी में मैं डाल रही हूँ एक कप गेहूं का आटा। तो नॉर्मल जो रोटी बनाने वाला आटा है वो हमने इस्तेमाल किया है। चौथाई चम्मच हम डाल रहे हैं इलायची पाउडर। अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसे हम अच्छे से छान लेंगे। अब इसमें हम एक टेबलस्पून तिल डाल देंगे। तिल को मैंने हल्का दरदरा सा कूट लिया है। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए इसका एक डो बना करके हमें रेडी कर लेना है। और ध्यान रखिएगा इसमें बहुत ज़्यादा प्रेशर ना लगाएं, यानी इसे हमें गूंथना नहीं है, बस कंबाइन करना है। कुछ ही देर में आप देखेंगे ये इस तरीके का देखिए फॉर्म हो जाएगा, बट ये अभी थोड़ा सा ड्राई लग रहा है तो इस स्टेज पे एक से दो चम्मच दूध हम इसमें मिला देंगे। आप चाहें तो दूध की जगह एक से दो चम्मच पिघला हुआ घी भी ऐड कर सकते हैं। इन सब चीज़ों को मिक्स करते हुए इसका एक डो बनाकर रेडी करेंगे और ये देखिए इस तरीके का हमारा डो बन करके रेडी होगा। आप देख सकते हैं काफ़ी सख्त सा डो है और ज़रूरी नहीं है कि इसमें आपको दूध की आवश्यकता पड़े, because हर आटे का जो अब्जॉर्बिंग है वो अलग-अलग होता है। इसे क्लिंग रैप में कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि इसमें जो घी है वो अच्छे से सेट हो जाए। तो लीजिए फ्रेंड्स, करीब 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। डो हमारा बिल्कुल अच्छे से रेस्ट कर चुका है, तो इसे हम निकाल लेते हैं। तैयार डो को हम टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। एक पार्ट को वापस से आप कवर करके रख दें। और इसको बेलने के लिए मैंने यहाँ पर इस तरीके का एक बटर पेपर ले लिया है। अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप एल्यूमिनियम फॉइल पे भी इसे बेल सकते हैं या डायरेक्टली चकले पे भी बेल सकते हैं। ऊपर से मैंने क्लिंग रैप लगा दिया है जो पॉलीथीन है। इससे बेलने में काफ़ी आसानी होगी because ये डो काफ़ी सख्त होता है और हल्का सा घी की वजह से ये बिखरता है, इस वजह से इसको हम इस तरीके से बेल रहे हैं। और कोशिश करके इसको आप बिल्कुल इवन बेलिएगा, मतलब हर तरफ से एक समान हो, कहीं से मोटा कहीं से पतला ऐसा ना बेलें। और देखिए चौथाई इंच की थिकनेस तक मैंने इसे बेला है और इस तरीके का एक राउंड कुकी कटर लिया है। अगर आपके पास कुकी कटर ना हो तो आप चाकू की हेल्प से इसे स्क्वायर शेप में या फिर रेक्टेंगल शेप में भी कट कर सकते हैं। बस तैयार की हुई कुकीज़ को हम लाइन किया हुआ जो बेकिंग ट्रे है उस पर रखेंगे और देखिए कुकीज़ की जो थिकनेस है वो कुछ इस तरीके की होनी चाहिए। सेम कुकीज़ आप चाहें तो गैस पे भी बना सकते हैं, जिसके कुकीज़ गैस पे कैसे बनाते हैं इसके काफ़ी वीडियोस मेरे चैनल पे हैं। इसके ऊपर मैं मिल्क वॉश दे रही हूँ, इससे हमारी जो कुकीज़ हैं ऊपर से अच्छे सा कलर भी इसको मिलेगा। साथ ही हम इस पर थोड़े से तिल और पिस्ता चिपकाने वाले हैं तो वो भी बहुत ही आसानी से इस पर स्टिक हो जाएंगे। तो बस इस कुकीज़ पे इस तरीके से हम थोड़े से पिस्ता और थोड़ी सी जो तिल है वो इस तरीके से स्प्रिंकलर कर देंगे और इसे अच्छे से उंगली से दबा देंगे ताकि ये इस पर अच्छे से चिपक जाए। बस हमारी कुकीज़ रेडी हैं बेक होने के लिए। तो अवन में 170 डिग्री पे 10 से 12 मिनट के लिए हम इसे बेक करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, कुकीज़ हमारी बिल्कुल अच्छे से बेक हो गई हैं और आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा गोल्डन कलर इस पे आया है। कुकीज़ की साइड में जब हल्का सा गोल्डन कलर आने लगे तभी आप इसको निकाल लें, क्योंकि ठंडे होने के बाद ये थोड़ी डार्क होंगी बिकॉज हमने इसमें गुड़ ऐड किया है। तैयार की हुई कुकीज़ को हम वायर रैक पे बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे एक से डेढ़ घंटा ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही आप इसे सर्व करें। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारी तिल और गुड़ से बनी हुई कुकीज़ खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। देखिए देखने में लग रही है ना बहुत ही बढ़िया, एंड ट्रस्ट मी इनका टेस्ट भी काफ़ी बढ़िया होता है और बनने में कितनी आसान है वो तो आप देख ही चुके हैं। इन कुकीज़ को ठंडा होने के बाद आप एयर टाइट बॉक्स में भर करके करीब पंद्रह से बीस दिन रख सकते हैं। और ये देखिए कुछ कुकीज़ मैंने नाइफ़ की हेल्प से कट करके बनाई हैं रेक्टेंगल शेप में, ये भी काफ़ी बढ़िया बनती हैं, तो आप इन्हें भी ट्राई कर सकते हैं। और ये देखिए इनका टेक्सचर आप देखिए एकदम फ्लेकी सी कुरकुरी सी ये कुकीज़ बनती हैं, एकदम मार्केट जैसी। तो इन कुकीज़ को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आशा करती हूँ ये आपको ज़रूर पसंद आएंगी। तो बस आप इसे ट्राई कीजिए, आपका फीडबैक शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।